आज हम बनाने जा रहे हैं मार्केट में महँगे महँगे दामों में मिलने वाली कैंडल, वो भी सिर्फ़ पचास रुपये में। और पचास रुपये में आप बहुत सारी कैंडल बना के तैयार कर लेंगे। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं कैंडल। इसके लिए हमने यहाँ 500 ग्राम बैग्स यानी मोम लिया है। इसे छोटे पीसेस में कट कर लें। अब इसके बाद गैस पे एक सॉसपेन या कढ़ाई रख दें, उसमें दो गिलास पानी डाल दें। यहाँ पे हम मोम को डबल बॉयलर में मेल्ट करेंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखें। हाई फ्लेम पे ही मोम को हमें मेल्ट करना है और इसे लगातार चलाते रहें। आप चाहें तो इसे डायरेक्ट सॉसपेन में भी मेल्ट कर सकते हैं, पर डायरेक्ट सॉसपेन में मेल्ट करने के बाद ये बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है, उससे कैंडल बनाने में बहुत दिक्कत होती है। अब यहाँ पे मैंने कुछ कैंडल जो हमने पहले से यूज़ कर लिया था उसको ले लिया है, उसे भी हमने मेल्ट कर लिया है। इसके धागे को हम अलग कर लेंगे। अगर आप डायरेक्ट सॉस पैन में मेल्ट कर रहे हैं तो गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखें और हाई फ्लेम पे बिल्कुल ना करें। कैंडल भी हमारी बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। इसमें हमने कलर के रूप में क्रियॉन यूज किया है। आपको जिस कलर का बनाना हो उस कलर का आप क्रियॉन यूज कर सकते हैं। कलर आप अपनी सुविधा के अनुसार कोई भी ले सकते हैं। अब इसके बाद एक हैवी बॉटम का गिलास ले लें। यहाँ पे हमें पतला गिलास बिल्कुल नहीं यूज करना है। अब उसके अंदर एक कैंडल लगा दें। कैंडल के नीचे हल्का पिघला हुआ मोम लगाएँ, जिससे कि कैंडल अच्छी तरह से फिक्स हो जाए। अब इसके अंदर कुछ आइस क्यूब डाल दें। आइस क्यूब छोटे पीसेस में हो ज़्यादा अच्छा रहे। अब इसे एक से दो बार टैप कर दें, जिससे कि इसके अंदर जितनी भी एयर बबल हो निकल जाए। अब इसमें पिघली हुई मोम डाल दें। डिपेंड करता है कि आपको कैंडल कितनी बड़ी बनानी है, उसके अनुसार आप मोम को भर दें। अब गिलास भी हमारा भर गया है तो एक साइड में इसे रख दें। अब इसके बाद हमने दूसरा गिलास लिया है, इसमें हमने कैंडल बिल्कुल नहीं लगाई है। इसमें हमने कैंडल बनाने वाले धागा जो आता है उसका यूज किया है। ये धागा किसी भी दुकान पे आपको मिल जाएगा और इस तरीके से भी आप कैंडल बना सकते हैं। अब इसके बाद हमने चॉकलेट मोल्ड लिया है। चॉकलेट मोल्ड के बीच में आप धागा लगा दें और जब सभी चॉकलेट मोल्ड के बीच में धागा लग जाए तो उसके बाद पिघली हुई मोम को इसमें डाल दें। अगर आपके पास चॉकलेट मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी बर्तन में बना सकते हैं, आपके घर में जो भी छोटे-मोटे बर्तन हैं। लेकिन उसमें बनाने से पहले सबसे पहले उसमें ऑयलिंग कर लें, जिससे उसको निकालने में आसानी रहे। ये क्योंकि चॉकलेट मोल्ड सिलिकॉन का है, इसमें आसानी से निकल जाएगी। अब इसके बाद मैंने दूसरा मोल्ड लिया है, इसमें मैंने ऑयलिंग पहले कर रखी थी। अब इसके बाद अगर आपको दो सेट में बनाना है तो आपको एक कलर पहले डालना होगा। दोनों दोनों सेट के बीच में पंद्रह मिनट का कम से कम अंतर रखें और या एक बार हाथ से आप इसे टच करके देख लें कि अगर आपकी मोम अच्छी तरह से जम गई है, फिर आप दूसरा सेट डालें। आ, मैंने यहाँ दो सेट में बनाया है, दोनों में इतना ही अंतर किया है। और ऐसे करते हुए सारी कैंडल को हम बना लेंगे। अगर आपकी मोम ठंडी हो गई हो तो उसे थोड़ा सा गर्म कर लें और अगर आपको फ्लेवर में बनाना है तो आपको जो भी खुशबू पसंद है आप उसे ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ लेवेंडर का यूज किया है।
और जितनी तरह की आपको कैंडल बनानी है, जितने भी फ्लेवर में बनानी है, आपको उसको अलग अलग डिवाइड करके मोम को अलग अलग कर लेना है, जिससे कि अलग अलग फ्लेवर में आप बना सकें। अब यहाँ पे मोल्ड के रूप में मैंने छोटे गिलास ले रखे हैं, ये ऑलमोस्ट सभी घरों में पाए जाते हैं। अगर आपको एक सेट में बनाना है तो डायरेक्ट इसमें धागा लगाते हुए मोम को भर दें। मैंने यहाँ डबल सेट में बना रखा है और ऐसे करते हुए सभी कैंडल को हम बना लेंगे। यहाँ मैंने मोटी वाली कैंडल बनाई है और इसमें मैंने लेमन ग्रास का यूज़ किया है। लेमन ग्रास मेरे kitchen गार्डन की है, इसकी खुशबू मुझे बहुत अच्छी लगती है। इसे आप चाहे तो मिक्सी में ग्राइंड करके डालें, इसका पाउडर बना के डालें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन मैंने यहाँ इसको चॉप कर लिया है। चॉप्ड की हुई लेमन ग्रास को इसमें डाल दें और इसके बाद इसमें पिघली हुई मोम को डाल दें। मैंने यहाँ इसे दो सेड में बनाया है। अगर आपको सिंगल सेड में बनाना है तो आप सिर्फ़ एक कलर की मोम को इसमें डाल देंगे। अब इसमें layer by layer lemon grass और मोम को डालते जाएँ और जब ऊपर तक फिल हो जाए तो लास्ट में मैंने शेड बनाने के लिए हल्का सा डार्क कलर डाला है। दो शेड में कैंडल बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है, लेकिन बहुत अच्छी लगती है। अब कैंडल को छः से सात घंटे के लिए छोड़ दें। इतने समय में आपकी कैंडल एकदम परफेक्ट तरीके से जम के तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी सारी कैंडल जम के तैयार हो गई है और एकदम परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हुई है। और मार्केट में मिलने वाली कैंडल आपको एक कैंडल कम से कम दो से ढाई सौ रुपये में मिलेगी। यहाँ पे हमने कुछ बची हुई कैंडल जिसे हम जला के अक्सर फेंक देते हैं और कुछ नई बैग्स यानी नया मोम लिया है। कुल मिला के टोटल हमने पचास रुपये खर्च किए हैं और इतने कम दाम में इतनी सारी कैंडल बन के तैयार हो गई है, वो भी घर पे। अलग अलग कलर में अलग अलग खुशबू में और ऐसी बना के आप ढेर सारी कैंडल रख सकते हैं अपने रिलेटिव को, अपने फ्रेंड को आप गिफ्ट में दे सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी कैंडल कितनी परफेक्ट तरीके से बन के निकली है। इसे डीमोल्ड करना भी बहुत ही आसान है, ये बहुत ही इजी तरीके से गिलास से कैंडल निकल जा रही है। और इसे देखने के बाद कोई ये नहीं कह सकता कि इसे आपने घर पे बनाया है। अब इसके बाद हमें करना क्या है कि जो कैंडल हमारी ऐसे नहीं निकलती उसके लिए हम गर्म पानी ले लेंगे और उसमें दो से तीन सेकंड के लिए डाल के छोड़ दें। इसके बाद परफेक्ट तरीके से आपकी कैंडल बाहर निकल जाएगी। और इस विधि को फॉलो करते हुए सारी कैंडल को बाहर निकाल लें। आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारी कैंडल एकदम परफेक्ट तरीके से बाहर निकल रही है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। और ये डबल सेट में बनके तैयार हुई है। इसे देखने से ऐसा नहीं लग रहा कि इसे हमने घर पे बनाया है। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। अगर आपको वीडियो जरा सा भी पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही मैं आप लोगों के लिए डिफरेंट डिफरेंट वीडियो शेयर करती रहती हूँ, चाहे वो सोप का हो, चाहे वो कुकरी का हो। साथ ही बेल आइकॉन यानी घंटी को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी नेक्स्ट वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। और ऐसे ही मेरी वीडियो को फॉलो करते समय अगर आप कैंडल बनाएँगे तो पहली बार में परफेक्ट तरीके से कैंडल आपकी बन के तैयार हो जाएगी, वो भी बहुत ही कम रेट में। और इस दिवाली बाहर से नहीं लाना कैंडल, घर पे ही बनाना और भी कम दाम में बहुत ही बहुत ही आसान विधि से ये कैंडल बन के तैयार हो जाती है। और ये कैंडल ऐसी है कि एक बार अगर आप जलाएँगे तो लंबे समय तक जलती रहेगी और मार्केट की कैंडल आपको बहुत ही कम समय में जलने के बाद बुझ जाती है। और इसको बनाते समय आप खुशबू और कलर अपने अनुसार डाल सकते हैं। इसलिए इस दिवाली आप इस वीडियो को ज़रूर फॉलो करें और बनाने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें कि कैसी बनी आपकी कैंडल। बहुत ही ईजी और सिंपल तरीके से मैंने कैंडल बनाई है, इसलिए इस दिवाली कैंडल ज़रूर बनाएँ, लेकिन बनाने से पहले दो तीन चीज़ों का ध्यान रखें। जिस भी बर्तन में आप मोम को मेल्ट कर रहे हैं उसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ड्राई होना चाहिए, सूखा होना चाहिए, नहीं तो आपकी कैंडल जलाने के बाद सही से जलेगी नहीं और उसमें से चटर पटर की आवाज़ आएगी। मैं एक बार और फिर से कहना चाहती हूँ कि अगर वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरे चैनल की तरफ से happy Diwali, safe Diwali, enjoy.